IndiaTV YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
नमस्कार, मैं हूं ज्योत्सना पाटनी। कोरोना की दूसरी लहर अभी गई भी नहीं है कि तीसरी लहर का खौफ लोगों को सताने लगा है। और इसी बीच बड़ी खबर महाराष्ट्र से जो सामने आ रही है वो ये कि यहां कोरोना के सबसे नए वेरिएंट यानी कि डेल्टा प्लस वेरिएंट से एक महिला ने अपनी जान गंवाई है। इससे पहले मध्य प्रदेश के उज्जैन में एक 59 साल की महिला भी डेल्टा प्लस वेरिएंट की चपेट में आकर अपनी जान गंवा चुकी हैं। यानी देश में अब तक कोरोना के इस नए वेरिएंट से 2 लोगों की मौत हो चुकी है। फिलहाल देश भर में अब तक डेल्टा प्लस वेरिएंट के कुल 41 मामले सामने आ चुके हैं। इनमें से सबसे ज्यादा केस महाराष्ट्र में मिले हैं। डेल्टा प्लस वेरिएंट के मरीजों की पहचान के लिए देश भर में सैंपलिंग की जा रही है। एक्सपर्ट्स का यह कहना है कि कोरोना के इस नए वेरिएंट से तीसरी लहर का खतरा अब और बढ़ गया है। लोगों को और भी ज्यादा सावधान होने की जरूरत है। महाराष्ट्र में डेल्टा प्लस वेरिएंट वायरस के अब तक 21 मामले रिपोर्ट किए गए हैं, जिनमें से रत्नागिरी में 9, जलगांव में 7, मुंबई में 2 और पालघर, ठाणे और सिंधुदुर्ग जिले में एक-एक डेल्टा प्लस वेरिएंट के मामले दर्ज किए गए और इनमें से एक मरीज अपनी जान भी गंवा चुकी है।
नमस्ते, मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए India TV YouTube channel subscribe करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। जुड़े रहें IndiaTV के साथ।